नमस्ते, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में जैसे आप जैसे देख ही पा रहे हैं कि हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कमोडिटी अपडेट्स। जो अभी Russian War चल रहा है तो कमोडिटी बहुत भयानक तरीके से अभी जंप अप हुआ है, क्योंकि जो रिजर्व करेंसी है यूएस डॉलर है, it's slowly and gradually it is becoming weaker. तो अभी जैसे आप देख पा रहे हैं कि ईयर ऑन ईयर, ठीक है, ईयर ओवर ईयर जो चेंज है, एक भी आपका जो मतलब बेसिकली जो चेंजेस है, कितना चेंजेस आया है और किस तरीके से जो Global Market है, Global Market में अभी जो रिक्वायरमेंट है, पहले से भी रिक्वायरमेंट था, वो ये है कि replacement of dollar, US dollar को रिप्लेस करके अगर हम लोकली रिजर्व करेंसी को अगर हम चेंज कर सकते हैं, so it will be a huge benefit for everyone in the world apart from obviously US and west. So अभी जैसे आप देख पा रहे हैं कि जैसे मैंने बार बार कहा है कि अभी जो है ग्लोबल इकोनॉमिक क्रैश करने वाला है। प्राइमरीली यहाँ पे अगर हम ब्रेंट क्रूड की बात करें, सो एक साल के अंदर आपका 85% जो है कॉस्ट बढ़ गया है और यहाँ पे 63% आपका ग्रोथ हुआ है। तो ईयर टू डेट अगर आप देखते हैं, मतलब इस साल में जो है 63% ग्रोथ हुआ है और लास्ट ईयर से अगर हम कंपेयर करें तो 85% ग्रोथ हुआ है सिर्फ क्रूड ऑयल का, जो अभी इलेक्शन के बाद हमारे इंडियन इकोनॉमी को डेफिनेटली हैम्पर करेगा। एटलीस्ट 5 से 7 रुपये तो डेफिनेटली बढ़ेगा हमारे क्रूड का। अगर उसको थोड़ा सा सप्रेस भी किया जाता है then it is fine, but यहाँ पे uh, जो भी सिचुएशन है which is very, you know it's very difficult situation and the government has to cut down taxes, state has to, मतलब पेट्रोल को अभी जो सिचुएशन होने वाला है अगर कंट्रोल नहीं किया गया और उसको पेट्रोल को जीएसटी के अंदर नहीं लाया गया, eventually petrol will easily reach 180 rupees to 150 rupees per litre, which obviously most of the people can not afford. So ये जो है अभी यहाँ पे इसको जीएसटी के अंदर लेके आएंगे, सो ऑब्वियसली the tax जो है दूसरे जगह पे इंक्रीज कर सकते हैं, बट पेट्रोल में अगर डिक्रीज करते हैं so the pricing will go down to maybe 78 to 80 rupees, which is you know it's still okay. जो निकल है, निकल बेसिकली आपके जो इलेक्ट्रॉनिक आइटम होते हैं वो सब में आपका जो यूज़ होता है इलेक्ट्रॉनिक आइटम का, जैसे देख पा रहे हैं कि लास्ट ईयर से 2 गुना बढ़ गया है और 2-3 महीने के अंदर आपका नियरली 1.3 टाइम्स बढ़ गया है। पाल्म ऑयल यानी 72% ग्रोथ हुआ है, तो जो कुकिंग ऑयल है उसका प्राइस भी आपका जो मतलब क्लीन ऑयल जिसको बोलते हैं या सादा ऑयल जिसको बोलते हैं, जिसको हम इस्तेमाल करते हैं, सोयाबीन ऑयल या सनफ्लावर ऑयल, उसका भी प्राइस बढ़ेगा। पैलेडियम, ये सारे जो है इलेक्ट्रॉनिक्स में इस्तेमाल होते हैं। एल्यूमिनियम जो आपके होते हैं प्राइमरीली इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में होता है। जिंक का दाम जो है वो बढ़ रहा है। रीबार का price it's fine, you know वो 4-5% या 3% ग्रोथ करता है, but still it's a huge amount of growth that is going on. Same goes with you know these are the you know high volume steel जो है हाई वॉल्यूम, कॉपर जो है हाई वॉल्यूम में इस्तेमाल होता है। सिल्वर फ्यूचर uh, मैंने लास्ट ईयर से मैं इसको ट्रैक कर रहा हूँ because I buy silver, I don't buy gold. So silver का जो है इसका उतना लास्ट ईयर से उतना ग्रोथ नहीं हुआ है क्योंकि ये 68,000 से 70,000 के रेंज में ही आ रहे हैं, ये पर किलो का मैं बोल रहा हूँ, उसके रेंज में इसका अटका हुआ है। गोल्ड जो है it is fine, it will be stable, silver will be stable. Silver बहुत फ्लक्चुएट करता है क्योंकि ये 48,000 था पर के जी इन 2019, राइट। सो अभी जो है because of the current situation and the reserve currency is fucked up, so इस जगह पे अभी हम देखेंगे क्या होगा कि जो आपके रियल एस्टेट है और आपका जो गोल्ड है या जो भी हैवी मेटल्स है या मटेरियल्स है, जो फिक्स गोल्ड सिल्वर जो है, इसका डिमांड जो है आपका बढ़ेगा, इसका डिमांड बढ़ेगा, इसका खपत जो है वो भी बढ़ेगा। लेड लोग <laughs> परचेज नहीं करते हैं बिकॉज इट्स कार्सिनोजेनिक। सो इसका भी ऐसे देख पा रहे हैं, यानी आपका जो बैटरी का प्राइस है, बैटरी का प्राइसेस भी बढ़ने वाला है। So which is a good thing for you if you are investing in these companies which are dealing into this, but it's a very bad thing if you are a consumer. अगर आप इस बिजनेस में हैं then it is perfectly fine because आपका जो बिजनेस है उसको ग्रो करेगा, उसका मार्जिन भी ग्रो करेगा and you have to increase the prices, but as a consumer it is a very concerning factors. तो अभी कमोडिटी मार्केट में बहुत ही अभी जो है next six months will be very crucial and next six months में जो है अगर आप बेट खेलना चाहते हैं खेल सकते हैं, but I do not play in commodity market. I primarily focus on the industry and मेरे को लॉन्ग टर्म खेल रहा है, मैं मैं छः महीने का गेम नहीं खेलता। I play for you know at least minimum of two to four years minimum जो है वो मैं इन्वेस्ट करता हूँ। छः महीना अगर मुझे लगता है कि हाँ छः महीने में, क्योंकि छः से नौ महीना जो होता है वो बेसिकली एक फसाड होता है, तो वो कभी भी मतलब बस्ट हो सकता है। So I do not want a bust business because I do not want to waste my money and lose my money. So ये सारी चीज़ें जो हैं commodities market, this is how it is moving and this is going to become even further difficult for everyone.